हलो स्टुडेंट आज हम करते हैं एक्सरसाइज 5.2 के नेस्ट क्वेस्टन तो सेंथ क्वेस्टन है इफ ए मेट्रिक्स है तो 5 0 0 1 1 माइनस 1 0 3 so that a inverse is equal to a square minus 6 a plus 11 identity तो हमें so that खनाज कि जो इसका a inverse आएगा वो a square minus 6 a plus 11 identity के equal होगा तो यह हमें दनो तो left hand side और right side side दनो verify करनी है तो हमने a inverse तो हमने पहले तो a inverse निकालना है उसके बाद हमें a square चाहिए 6 a और 11 identity तो हमें a square और a inverse और a square चाहिए तो पहले a inverse निकालते है a inverse आपको पता है कैसे निकालना आता है तो a inverse का जो formula तो क्या होता है 1 by a का determinant adjoint a तो हम पहले इसका determinant निकाल लेंगे और फिर हमें adjoint चाहिए तो matrix a है 25001 minus 103 तो इसका determinant निकालते हैं तो expand कर लेते हैं row r1 को तो 2 तो यह remove करते हैं यह तो 3 की 1 के साथ multiply minus 0 तो second 0 चोड़ देते हैं वैसे लिखोगे तो 0 यह आएगा आगे minus 1 यह remove कर देते हैं तो 5 minus 0 तो 6 minus 5 तो 6 में इसे minus 5 स्क्राइट करोगे 1 और यह 0 के equal नहीं है जब 0 के equal नहीं है तो a is non-simular and a inverse exist करते हैं a inverse है तो हम अब adjoint निकालने के प्राइब हमें कौन चाहिए cofactor तो दा cofactor of a एक एक cofactor निकालोगे a11 a11 यह remove यह remove 1 1 0 3 तो 3 की 1 की multiply 3 minus 0 तो 3 आ गया a12 a12 है ओड है तो minus आया तो यह छोड़ देते हैं तो 5003 5003 इसकी multiply 15 बार minus है ऐसे ही a13 तो 5011 इसका determine निकालोगे तो 5 आया फिर a221 odd है तो minus तो 01-13 तो minus का 1 आया इसका determine तो a22 तो 20-13 तो कितना आया 6 तो a23 तो minus 20001 इसका determine minus 2 आया a31 01 minus 10 तो 1 आया है आगे a32 minus 2 5 और minus 1 और 0 तो यह कितना है minus के 5 तो यह आया गया हमारे पास को factor और a33 का निकाल लोगे a33 का कितना आया 2 यहाँ a33 का 2 अब argument आया आपके पास argument क्या होता है को factor का transpose तो 3-1 1-15 6-5 5-2 2 अब इसका transpose करोगे तो transpose करोगे तो row को column में change column को row में change तो यह row है तो इसको column बनाओगे 3-15 5-1 6-2 का minus 1 6-2 हो गया और 1-5 2 का 1-5 2 हो गया अब a inverse a inverse क्या होता है 1 by a का determinant multiply adjoint a तो a का determinant क्या आए था 1 आए था तो 1 का multiply एकर तो 1 ही आएगा इसके अर्जवेंट के साथ वही आया एक अर्जवेंट तो अर्जवेंट आया आपका 3-15 5-1 6-2 1-5 2 तो यह first equation अब हमें right hand side में क्या है a square minus 6a plus 11 identity इनवर्जवेंट तो निकल गया अब इसके पेले निकाल लोगा अगर यह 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 आता है तो यह equal है अगर otherwise equal नहीं है तो इसमें हमने क्या चाहिए a square a square कैसे निकालोगे a a की multiply mean matrix a की और matrix a की multiply matrix से आपके पास 2-5-0-0-1-1-1-0-3 और a matrix वही 2-5-0-0-1-1-1-1-0-3 तो multiply करोगे row by column की या column by row की तो two की इसके साथ करोगे four ten zero फिर five की five की zero one zero five five और zero की इसके साथ करोगेhower zero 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 फिर जीरो की इसके साथ करोगे zero zero one की से estás करोगे 0, 1 की इसके साथ करोगे 0, ठीके आगे है Minus 1 की Minus 2, Minus 5, 0 0 के साथ करोगे 0, 0 3 के साथ करोगे Minus 3, 0, 9 अब add करोगे 4, 00, 4 हो गया 10, plus 5, 0, 15 हो गया 0, plus 5, plus 0, 5 हो गया 0, plus 0, minus 1 0, plus 1, 0, 1 1 पलस 3 4 माइनस 2 और माइनस 3 माइनस का 5 माइनस 5 009 हो गया तो यह आया आपके पास A square अब इसमें value रख देते हैं A square की माइनस 6 A की और 11 आइडेंटिकी तो यह आया आपके पास A square 4 15 5 माइनस 1 1 4 माइनस 5 माइनस 5 9 माइनस 6 मैट्रिक्स है आपके पास 2, 5, 0, 0, 1, 1 है माइनस 1, 0, 3 है पलस 11 identity है 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1 तो आगे 6 की multiply और 11 की multiply कर दोगे तो यह आपके पास A square आया था 4, 15, 0 माइनस 1, 1 4, माइनस 5, माइनस 5 और 9 माइनस यह multiply आया है 6 के बाद माइनस 12, माइनस 30, 0, 0, 0, 6,, 6, 0 माइनस का 18 plus 11 के साथ multiply, 11, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 11 अब एड़ कर दोगे तो 4 माइनस 12, पलस 11 चेंनों गो 15 माइनस 30, 0, 5, पलस 0, पलस 0 माइनस 1, 0, zero 1 माइनस 6, पलस 11 4 माइनस 6, 0 तो यह आगए अब add करने के बाद कितना यह 3-15, 5-1, 6-2, 1-5, 2 यह second और first और second जो first भी आई थी वही same आई थी आपके पास और second भी same आई है तो a inverse is equal to a square minus 6, a plus 11 identity यह हमें prove करना था आके eighth question है if a is 3, 7, 2, 5 and b is 6, 8, minus 7, 9 find a b inverse a b inverse का मेनी क्या हुआ कि a b की multiply करो और फिर उसका inverse निकालो वही process है तो पहले a b की multiply करोगे 3, 7, 2, 5, 6, 8, 7, 9 multiply करोगे 6 किसके साथ करोगे 18, 42 8 किसके साथ करोगे 16 और इसके साथ 14 7 की 21, 49, 9 की 18, plus 45 तो add किया 34, 82, 39 और 94 यह matrix आगे आपकी a b अब a b का तो हमें इसका inverse निकालना तो उसके लिए हमने कौन चाहिए determined चाहिए और उसका adjoint चाहिए तो a b का डिट्विन निकालोगे 34, a 2, 3, 9, 9, 4 तो इसके साथ multiply तो 3, 1, 9, 6, minus में 39, 82 की multiply 3, 1, 9, 8, तो इसमें से subtract करोगे minus का 2 जो 0 के equal नहीं है जब 0 के equal हैने तो inverse exist करता है और इसके cofactor निकालते है अर्चोंट निकालने के लिए तो the cofactor of a, b, r तो a, 1, 1, 94 a, 1, 1, a, 1 यह है तो यह छोड़ देते हैं तो 94 तो a, 1, 2, minus का 84 देखो यह है तो यह छोड़ देते हैं 82 लेकिन जो 1, 2 है यह odd है तो symbol के आया minus का फिर a, 2, 1, minus के 39 वैसे 39 पलस का लेकिन 2, 1, odd है तो minus का symbol ला गया a, 2, 2, 34 यह है तो यह छोड़ देते हैं यह छोड़ देते हैं तो 34 आया है तो argument a, b, argument a, b आया 94 minus 39, minus का 82 और 34, इसका transpose करो 94 minus 82, minus 39, 34 तो a, b, inverse का आया आपका formula के आया 1 by a का determinant तो यहाँ a, b का determinant और argument a, b तो a, b का determinant का आया है 1 by minus का 2 आया है तो 1 by minus का 2 और argument a, b आया है 94 minus 82, minus 39, और 34 अब minus 2 से डिवाइड करेगा अंदर multiply करता हूं तो 94 minus 2 से डिवाइड करा minus के 47 और यह minus minus से कहने से तो 41 आए गया यह डिवाइड है 39 by 2 यह डिवाइड है minus का 17 तो यह आगया a, b का inverse यह हमें निकालना था तो यह दो question करने हैं आपने फिर copy में थैंकस